नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो अपर निजी सचिव का पेपर हुआ है ये 7 January 2024 को, और इसमें ये जीएस का पेपर, hindi का पेपर। तो hindi का पेपर आपको हम सॉल्व कराएंगे इसमें, और वही क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे जो आपको ro aro exam में सिलेबस में दिया गया है। जैसे लोकोक्तियाँ हैं, मुहावरे हैं, शुद्ध अशुद्ध वाक्य वाला क्वेश्चन है, विलोम शब्द है, पर्यायवाची शब्द है। इस टाइप से जो क्वेश्चन पूछा गया है इसमें, उसी को मैं चल रहा हूँ सॉल्व कराने। और ro aro का जो एग्जाम होने वाला है 11 फरवरी को, हो सकता है कि एक आध दो क्वेश्चन इसमें से रिपीट कर दे, या देख लीजिए किस टाइप से कहाँ से hindi का क्वेश्चन उठाया है, उस हिसाब से आप लोग तैयार कर सकते हैं। तो ro aro के जो देने जा रहे हैं एग्जाम, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। और ये है आपका hindi का साल पेपर। तो अपर निजी सचिव का 50 क्वेश्चन आया था, 50 में से आपको 20 क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको ro aro के सिलेबस से टच करता है। तो यहाँ पर देखिए hindi का पेपर अपर निजी सचिव जो 7 January को एग्जाम हुआ था। तो यहाँ पर पैराग्राफ वाला, तो पैराग्राफ का आपका सिलेबस में आता नहीं है यहाँ पर। हम्म, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 56 पर आते हैं। 56 नंबर देखिएगा, यहाँ पर दिया है अयोग्य व्यक्ति को आदर देने के लिए अर्थ में लोकोक्ति प्रसिद्ध है। तो कौन सी लोकोक्तियां हैं जो इसके बारे में कही जाती है अयोग्य व्यक्ति को आदर देने के अर्थ में? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, यानी छछूंदर के सिर में चमेली का तेल। तो ये लोकोक्तियां हैं जो अयोग्य व्यक्ति को आदर देने के अर्थ में लोकोक्तियां प्रसिद्ध हैं। क्या है? छछूंदर के सिर में चमेली का तेल। संतावन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। संतावन नंबर भी क्वेश्चन आपके सिलेबस में है ro aro के। निम्नलिखित में से एक मुहावरे का युग्म अशुद्ध है, यानी कौन सा मुहावरा का जो युग्म है वो गलत है, ये पूछ रहा है इसमें। टका सा जवाब देना यानी सुंदर उत्तर देना, यही वाला जो है आपका संतावन का ए आंसर हो जाएगा। ये क्या है? अशुद्ध है, यानी गलत है। इसके बाद बी वाला देख लीजिए, जान में जान आना यानी चैन मिलना, ये सही है। डोरे डालना फंसाना, ये भी सही है। ठीकरा फोड़ना यानी दोष मोड़ना, ये सही है। तो यहाँ पर अशुद्ध पूछा है, तो यहाँ पर टका सा जवाब देना का सुंदर उत्तर देना, ये वाला गलत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, यहाँ पर भी आपको बताना है, विलोम शब्द का दिया है जोड़ा, ये अंठावन नंबर। चलिए इसको सुमेलित करते हैं।
अंधकार का विलोम शब्द देखिए मिला हुआ है यहाँ पर, प्रकाश होता है। अंधकार का विलोम शब्द प्रकाश। और हर्ष का विलोम शब्द क्या होता है? विषाद। मुख का विलोम शब्द क्या होगा? वाचाल। और खास का विलोम शब्द क्या होता है? आम। तो यहाँ पर आंसर आपका डी वाला आप कूट मिलाइएगा, ये सही सुमिलित है। तो यहाँ पर विलोम शब्द का सुमिलित करने वाला आया है, तो इसको देख लीजिएगा कहाँ कहाँ से कैसे क्वेश्चन पूछा है। तो यहाँ डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उनसठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, एकत्र का विलोम क्या होगा? यहाँ पर पूछा है एकत्र का विलोम क्या होगा? विस्तीर्ण, विकीर्ण, अनेकत्र, संकीर्ण। तो एकत्र का विलोम क्या होगा? यहाँ पर उनसठ नंबर देखिएगा, तो यहाँ पर जो आंसर होगा इसमें ए वाला ऑप्शन आपका सही है, विस्तीर्ण। एकत्र का विलोम क्या होगा? विस्तीर्ण। एकत्र का विलोम क्या होगा? विस्तीर्ण। साठ नंबर क्वेश्चन देखिए आपका, ये भी सिलेबस में ro aro के। तो निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है। यहाँ पर कौन सा वाक्य इसमें अशुद्ध है? मुझे भाषा का बोध है, ये तो सही है। मेरा शरीर निरोग है, यही क्या है? अशुद्ध वाक्य है। यहाँ पर निरोग का इस तरह हो जाएगा निरोग, शुद्ध वर्तनी में देंगे तो निरोग हो जाएगा। निरोग जो गलत है यानी अशुद्ध है। सी वाला ऑप्शन दिया है, यह छात्र बहुत तेज है, ये भी सही है। वह अपनी बातों पर दृढ़ नहीं रहता, ये भी सही है। तो बी वाला ऑप्शन आपका इसमें क्या है? अशुद्ध वाक्य है यानी गलत वाक्य है यहाँ पर। तो साठ का हो जाएगा आपका बी। तो ये सब लोक सेवा आयोग का पेपर है, तो हो सकता है कि लोक सेवा आयोग पेपर यहाँ से एक आध दो क्वेश्चन उठा सकता है, तो इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा वीडियो। इसके बाद आते हैं, साठ नंबर हो गया, इकसठ नंबर आपके काम का चीज़ नहीं। बासठ नंबर देखिएगा, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। बासठ नंबर जो क्वेश्चन है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। यहाँ पर करने योग्य को एक शब्द में क्या कहेंगे? करने योग्य को एक शब्द में क्या कहेंगे? यहाँ पर हो जाएगा करने योग्य को एक शब्द में कहेंगे करणीय। आलोचना करने वाले को एक शब्द में क्या कहेंगे? आलोचक। आलोचना के योग्य को क्या कहेंगे एक शब्द में? तो इसको कहेंगे आलोच्य। और जो मन को हर ले उसको एक शब्द में क्या कहेंगे? मनोहर। यानी कि आपका आंसर इसमें बी वाला ऑप्शन सही है। बासठ का हो जाएगा यहाँ पर बी। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपका सिलेबस में है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। तिरसठ नंबर जो है, शुद्ध वाक्य का विकल्प कौन सा है? कौन सा इसमें शुद्ध वाक्य है? ये भी आपके सिलेबस में है शुद्ध वाक्य वाला क्वेश्चन। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, धन्यवाद के साथ आपका पत्र मिला, ये तो गलत है, अशुद्ध वाक्य। शुद्ध आपको बताना है इसमें कौन सा सेंटेंस जो है विकल्प शुद्ध है। धन्यवाद सहित आपका पत्र मिला, ये भी गलत है।
सधन्यवाद आपका पत्र मिला, ये भी गलत है। तो डी वाला ऑप्शन इसमें सही है, आपका पत्र मिला धन्यवाद, ये वाला कथन आपका क्या है इसमें सही है, आपका पत्र मिला धन्यवाद। चौसठ नंबर देखिए, यहां पर दिया है अनाहूत शब्द का विलोम होगा। अनाहूत शब्द का विलोम होगा। अनाहूत शब्द का क्या विलोम होगा यहां पर देखिएगा, दिया है आहूत, आहूत, प्रतिहूत, समीहूत। तो यहां पर आहूत आहूत वाला दो दिया, बस मंत्रा का अंतर एक में छोटाओं का एक में बड़ाओं का मंत्रा है। तो कौन सा सही होगा अनाहूत का विलोम शब्द? तो ये होगा बी वाला ऑप्शन सही है, आहूत। क्या होगा? आहूत। इसके बाद आते हैं चौसठ के बाद सड़सठ नंबर पर क्वेश्चन देखिएगा दिया है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। एक बार कही बात को दोहराते रहना के लिए एक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। तो ये दिया है कि एक बार कही बात को दोहराते रहना के लिए एक शब्द क्या होगा। दिया है यहाँ पर ऑप्शन अभिकथन या पिष्टपेषण या पुनरुक्ति या पुनर्कथन। यहाँ पर जो आंसर होगा सड़सठ का वो बी वाला ऑप्शन सही है, पिष्टपेषण। पिष्टपेषण याद रखिएगा, एक बार कही बात को दोहराते रहने के लिए एक शब्द अगर पूछता है क्या होगा, तो वह है पिष्टपेषण। क्या है? पिष्टपेषण। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पिष्टपेषण। अड़सठ नंबर पर आते हैं, ये भी है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या एक परिभाषा पूछा गया इसमें। ऐसा वाक्य जो समान अर्थ का बोध न कराकर किसी विलक्षण अर्थ का प्रतीत कराए वह कहलाता है। पर्यायवाची कहलाता है, विलोम शब्द कहलाता है, लोकोक्तियां कहलाता है, मुहावरा कहलाता है। यानी ऐसा वाक्यांश जो समान अर्थ का बोध न कराकर किसी विलक्षण अर्थ को प्रतीत कराए वह कहलाता है, तो उसको कहा जाता है मुहावरा। यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, मुहावरा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, पर्यायवाची शब्द की दृष्टि से एक वर्ग शुद्ध है। तो इसमें से कौन सा जो विकल्प है वो शुद्ध है पर्यायवाची की दृष्टि से, यहाँ पूछा है। तो यहाँ पर देखिएगा पर्यायवाची की शब्द से दृष्टि से पूछा है, तो लक्ष्मण सौमित्र अहिस सुमाली, ये वाला तो गलत है। रात्रि रजनी यामिनी रजनी सर्वाणी, ये भी गलत है। कपाली केकी नीलकंठ मयूर, ये सी वाला ऑप्शन आपका सही है। मोर का ये पर्यायवाची है, किसका है? मोर का पर्यायवाची शब्द है, किसका है? मोर का। कपाली केकी नीलकंठ मयूर। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिएगा, सत्तर नंबर है, निम्नलिखित में से लोकोक्ति नहीं है, कौन सा यहां पर लोकोक्ति नहीं है?
दिया है लेना एक न देना दो, नाक का बाल होना, ये जो है लोकोक्ति नहीं है, क्या है? मुहावरा है। याद रखिएगा क्या है ये? मुहावरा है, नाक का बाल होना यानी अत्यधिक प्रिय होना, यहाँ पर ये अर्थ हो जाएगा इसका। तो ये मुहावरा है, लोकोक्तियाँ नहीं है। इसके अलावा चित्त भी मेरी पट भी मेरी, ये सब लोकोक्तियाँ हैं। दोनों हाथों में लड्डू, ये भी लोकोक्तियाँ हैं। तो नाक का बाल होना यानी अत्यधिक प्रिय होना, तो ये मुहावरा है, लोकोक्तियाँ नहीं है। तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। इकहत्तर नंबर देखिएगा, चोर का पर्यायवाची शब्द है। यहाँ पर पूछा है चोर का पर्यायवाची शब्द है, तो चोर का पर्यायवाची शब्द कौन सा दिया है? सतदल, कुंभिल, गदर्भ, देवपगा। तो चोर का पर्यायवाची यहाँ पर बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कुंभिल। इसके अलावा रजनीचर भी होता है चोर का पर्यायवाची, साहसिक भी कह सकते हैं चोर का पर्यायवाची, खनक भी कह सकते हैं चोर का पर्यायवाची, मोसक भी आप कह सकते हैं जो चोर का पर्यायवाची शब्द है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा चोर का पर्यायवाची कुंभिल, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद आते हैं, ये सब आपके काम की चीज नहीं है। अठहत्तर नंबर देखिए, यहाँ पर दिया है नदी का पर्यायवाची शब्द है। यहाँ पर पूछा है नदी का पर्यायवाची शब्द है, दिया है कुलंकसा, पतंग, धन, तनुजा। तो ये नदी का पर्यायवाची शब्द पूछ रहा है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अठहत्तर का ए वाला ऑप्शन सही है, कुलंकसा। किसका पर्यायवाची है? नदी का पर्यायवाची है। हाँ, पतंग आपका जो है नाय का पर्यायवाची शब्द है, तनुजा जो है पुत्री का पर्यायवाची शब्द है, धन संपत्ति का हो जाएगा। तो कुलंकसा ये जो है नदी का पर्यायवाची शब्द है। उन्यासी नंबर देखिएगा, बात की बात में मुहावरे का अर्थ है। बात की बात में मुहावरे का अर्थ यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर जो है वादे का पक्का होना, बात करना, बहस छिड़ जाना, अति शीघ्र। यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा राइट, वह ए वाला ऑप्शन सही है, वादे का पक्का होना। बात की बात में मुहावरे का अर्थ क्या आएगा? वादे का पक्का होना। उन्यासी का ए सही है। इसके बाद आते हैं चौरासी नंबर देखिएगा, चौरासी नंबर तिरासी चौरासी, चौरासी नंबर देखिएगा, यहाँ पर एक शब्द है पर्यायवाची बताना है। धूमकेतु किसका पर्यायवाची है ये पूछ रहा है ये, या धूमकेतु का पर्यायवाची क्या है? तो यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा धूमकेतु का अग्नि है, धरती का क्या है तो विश्वम्भरा है, अर्जुन का गुडाकेश है, धार्मिक का सुकृति है। यानी बी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन आपका सही है पर्यायवाची के लिए। इसके बाद आइए इधर सब छियासी नंबर, मछली शब्द का पर्यायवाची नहीं है, यहाँ पर पूछ रहा है मछली शब्द का पर्यायवाची नहीं है। दिया है सफरी, सफरी तो है, जलचर, जलचर भी है, मीन, मीन भी है, यहाँ पर नहीं पूछा है, ध्यान दीजिएगा। झख, झख नहीं है, यहाँ पर इस तरह हो जाएगा झ स, ये इसका पर्यायवाची होना चाहिए। तो यहाँ पर झख ये जो है पर्यायवाची मछली का नहीं है। सफरी, मीन, जलचर ये सब क्या है, मछली का पर्यायवाची शब्द है। तो छियासी नंबर हो गया। इसके बाद आइए देखते हैं इसमें छियासी, अट्ठासी नंबर आइए, अट्ठासी नंबर, अनेक शब्द के लिए एक शब्द है, यहाँ पर दिया है याचना करने वाला, यहाँ पर दिया है याचना करने वाला, तो यहाँ पर हो जाएगा याचक, यानी ए का टू ऑप्शन सही है, एक ही है इसमें, बी वाला ऑप्शन आप लोग मिलाइएगा सही हो जाएगा। पूछने योग्य प्रटस्व, क्या होगा प्रटस्व, पूछने योग्य। खाने योग्य खाद्य हो जाएगा, विश्वास के योग्य विश्वसनीय हो जाएगा। तो बी वाला ऑप्शन आप मिलाइएगा, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द इसमें सही हो जाएगा। इसके बाद आते हैं बानवे नंबर, बानवे नहीं है इसमें, विद्वतापूर्ण भाषण कहलाता है विशिष्ट अवसर पर, अभिभाषण यहाँ पर होना चाहिए इसमें, चलिए आप लोगों का नहीं, हाँ यहाँ पर तिरानवे नंबर देखिएगा, स्तुत्य का विलोम है, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद कर लीजिएगा। स्तुत्य का विलोम शब्द क्या है, स्तुत्य का विलोम शब्द है, दिया है सादर, निंदा, निरादर या निघ्न। तो यहाँ पर डी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, निघ्न। स्तुत्य का विलोम शब्द क्या है, निघ्न। इसके बाद आते हैं पंचानवे नंबर क्वेश्चन पर।
पंचानवे नंबर, ऊँट की चोरी चोरी, ऊँट की चोरी झुके झुके का अर्थ है, ये पूछा जा रहा है। ऊँट की चोरी झुके झुके का अर्थ है। तो यहाँ पर देखिए दिया है ऊँट की चोरी छिप कर करना, ऊँट पर सवारी करना, कोई बड़ा काम चोरी छुपे नहीं किया जा सकता। यहाँ पर बी वाला ऑप्शन ही सही होगा इसमें, ऊँट को झुक कर चुराना, तो ये नहीं होगा, तो बी वाला ऑप्शन इसमें सही है। इसके बाद आते हैं अंठानवे नंबर, कृष्ण के अनेकों नाम है। यहाँ पर दिया है कृष्ण के अनेकों नाम है, इस वाक्य में कहाँ अशुद्धि है? कृष्ण के अनेकों नाम है, इस वाक्य में कहाँ अशुद्धि है, ये पूछ रहा है इसमें। तो यहाँ पर जो है कृष्ण के अनेकों वाला शब्द क्या है? अशुद्धि, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें सही। अनेकों नहीं अनेक यहाँ पर होना चाहिए, कृष्ण के अनेक है, क्योंकि अनेक जो है खुद ही बहुवचन है, अनेक, तो अनेकों यहाँ पर नहीं होगा। तो ये अशुद्धि कहाँ पर है? ये अनेकों है, तो यहाँ पर बी आंसर हो जाएगा। निन्यानवे नंबर देखिएगा, निर्मिमेष शब्द के लिए वाक्य है, निर्मिमेष शब्द के लिए वाक्य है क्या है? बिना पलक झपकाए, या जिसे कोई भय नहीं, जिसका कोई आकार नहीं, ध्यान या विचार करने वाला। तो निर्विमेष शब्द के लिए वाक्य क्या होगा? यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ये बिना पलक झपकाए, बिना पलक झपकाए, निर्विमेष एक शब्द होगा। यहाँ पर दिया अकस्मात माँ का निधन होने पर राकेश ने उक्त वाक्य में मुहावरे का प्रयोग कीजिए। तो अपने कलेजे पर पत्थर रख लिया, गड़े मुर्दे खुड़वाना शुरू कर दिया, अपने साथियों को टका से जवाब दे दिया, अपने घर वालों को नाक में दम कर दिया। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा, अपने कलेजे पर पत्थर रख लिया। यह दीदे न दीदे है, दीदार के लोकोक्ति का से तात्पर्य है देखने की इच्छा, अप्रसन्न होना, योग्यता से अधिक पाने की इच्छा या मन की अस्थिरता। यहाँ पर हो जाएगा आपका ये वाला ऑप्शन सही, देखने की इच्छा करना। तो ये था अपर निजी सचिव का एग्जाम का hindi का पेपर, जो इसमें कुछ क्वेश्चन जो है ro aro के रिपीट भी किए गए हैं इसमें, और हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चन आपके ro aro hindi में बन जाएंगे। तो इसको आप सही से वीडियो आप लोग देख लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।